नमस्कार दोस्तों, Dear Kisan यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण। और किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपको थोड़ी हटकर जानकारी देने की कोशिश कर रहे हैं और आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Monocrotophos के बारे में। आप क्या करते हैं, दुकान के ऊपर कोई भी कीटनाशक दवाई स्प्रे वगैरह खरीदने के लिए जाते हैं तो आप उस दवाई का नाम लेते हैं। जैसे कि Monocrotophos का आप शॉर्टकट में नाम लेते हैं, दुकानदार से जाकर बोलते हैं कि 1 लीटर में मोनो दे दीजिए और दुकानदार आपको 1 लीटर में कोई भी Monocrotophos दे देता है। लेकिन आप ये नोटिस नहीं करते कि कौन सी कंपनी की आपको दवा मिली है, किस नाम से वो दवा है, कौन से यानी कि उसके ब्रांड का क्या नाम है, किस प्रकार की कंपनी है, यानी कि कोई ब्रांडेड कंपनी है या फिर कोई लोकल कंपनी है, उसकी कीमत में कितना अंतर हो सकता है। ख़ास तौर से यदि मैं बात करूं तो इन सभी चीज़ों को फार्मर क्या करता है, नोटिस नहीं करता, जो कि उसको ध्यान देना चाहिए। सबसे ज़रूरी बातें यही होती हैं कि आप दवाई के ऊपर ये देखें कि कौन सी कंपनी की है, किस नाम से है, इसके अलावा इसकी एक्सपायरी डेट क्या है, इसकी कीमत क्या है, दूसरे ब्रांड की कीमत क्या है, इसकी क्वालिटी में क्या कुछ डिफरेंस हो सकता है। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर आपको गौर करना चाहिए। ये सभी चीज़ें जो है नोटिस करने वाली होती हैं। यही चीज़ हम यहाँ पर इस वीडियो में आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास 7 प्रकार की 7 कंपनियों की अलग अलग Monocrotophos है। इसके बारे में कंप्लीट जानकारी भाई से लेंगे। भाई साहब नमस्कार।
नमस्कार,
सबसे पहले किसान भाइयों को अपने बारे में थोड़ा बताइए।
मैं पुनीत गुप्ता, मेरी शॉप है नामदेव धर्मशाला 9 नंबर दुकान, सिविल हॉस्पिटल के पास। हमारा होलसेल रिटेल का काम है। यहाँ पे हर ब्रांडेड चीज़ मिलती है पक्के बिल के साथ,
पक्के बिल के साथ में, और रेट की भी आपकी जवाबदारी रहती है।
रेट की भी जवाबदारी रहती है।
ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं क्रिस्टल की है, यहाँ पर सवाल की है, श्री राम की है, यूपीएल की है। इसके अलावा अलग अलग प्रकार की कंपनियाँ जो यहाँ पर है रख रखी हैं, 7 प्रकार की कंपनियों के अलग अलग हैं। तो एक एक करके इनके बारे में बताइए थोड़ा, इनमें क्या डिफरेंस है, क्या क्वालिटी में फ़र्क है या फिर रेट क्या क्या चक्कर रहता है, मतलब कम ज़्यादा कितना क्या कुछ, ये बताइए।
जिसकी रेट 350 से लेकर 400 रुपये लीटर तक है। ये ब्रांडेड कंपनी है, कैमिनोवा का आता था पहले लूफोस, अब क्रिस्टल ने ब्रांड खरीद लिया है लूफोस के नाम से। पुराने लोग जो 10-15 साल से 20 साल से खेती करते हैं वो लूफोस के नाम से मोनो जानते हैं। इसका रेट है 400 रुपये लीटर।
400 रुपये, ठीक है।
ये मोनोस्टार है जो सवाल की मोनो है, बहुत ज़्यादा बिकती है, सबसे ज़्यादा ये बिकती है। इसका रेट है 380 रुपये लीटर।
ठीक है।
ये श्रीराम की मोनो है, श्रीराम जिसकी खाद आती है, जो बीटी आता है 6588, उसकी रेट है 380 रुपये लीटर। ये यूपीएल की मोनो है, यूनाइटेड फॉस्फोरस की, जिसका आप लांसर गोल्ड उलाला लेते हैं, उसकी इसका रेट है 390 रुपये लीटर।
ठीक है।
ये सुमिटोमो की है, इसका रेट है 380 रुपये लीटर।
ठीक है।
ये डाउ की आती थी जो मोनोसिल, डिनोसिल की कहते थे, मोनोसिल नाम चर्चित है किसानों के बीच में।
मोनोसिल। बिल्कुल।
इसका रेट है 400 रुपये लीटर।
ठीक है।
ये है ग्रीनवुड की नई कंपनी है, इसका रेट नई कंपनी के कारण 350 रुपये लीटर है।
ठीक है।
क्वालिटी लगभग सब में सेम है, लेकिन जो मांगता है हम वही देकर खुश है, पक्के बिल के साथ, टैक्स के साथ है ये रेट, GST including.
ठीक है, पक्के। ठीक है। ठीक है। इसके अंदर जो टेक्निकल है Monocrotophos 36% असल, सभी में सेम टेक्निकल है, सेम परसेंटेज में है, क्वालिटी सेम है, रिजल्ट आपको सेम मिलेगा। लेकिन ब्रांड कंपनी के हिसाब से आप बोल सकते हैं, ब्रांड के हिसाब से मान लीजिए, कैसे भी करके थोड़ा बहुत इसके अंदर रेट में अंतर ज़रूर है, लेकिन काम एक ही है, इसका रिजल्ट आपको सेम मिलता है, सेम ही काम करेगी, ऐसा ही यहाँ पर भाई ने बताया है। जी भाई साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.